हाई फ्रेंड्स ऑनलाइन प्रिप्रेशन भी थारती में आपका बहुत बहुत श्वागत है और फ्रेंड्स से अधियाप बीएट करना चाहे रहे हैं तो बहुत अच्छा आपके पास मौका है और यदि आप खासतों पर बिहार से रहने वाले हैं तो यह मौका और भी मौके कि चौका लग जाएगा क्योंकि जो बिहार है वो फोर येर का इंटर ग्रेटेड बीएट कोर्स कराने जा रही है जी हां बिहार सरकार जो है जिसको बिहार बीएट सी एटी के नाम से जाना जाता है चार साल का इंटर ग्रेटेड बीएट कोर्स कराने जा रही है यानि कि य एदि आप graduation करना चाहरे हैं तो graduation के साथ-साथ में आप b8 भी कर सकते हैं तो चलिए देख लेते हैं आप फो इसके पहले exam होंगे ये भी आपको बता देती हूं तो यह BIF site है मैं इसका link description box पे देदूँगी तो वहाँ से आप आके यहाँ site पे देख सकते हैं यहाँ पे notice board में देखिए यहाँ पे अगर हम आते हैं कि notice for admission 4 year integrated BA यानि BA BA, BSC BA starting from 26 August यानि जो यह कल से है start हो चुका है ठीक है तो इसको हम click करते हैं और यहाँ पे तोड़ा से यह भी देख लेते हैं लेकिन यहाँ पे जो है सिर्फ BA BA, BSC के साथ में आप BA कर सकते हैं तो यह prospectus आप यहाँ से download कर सकते हैं चलिए यहाँ पे देखते हैं 4 year integrated के लिए यहाँ पे क्लिक करते हैं और पीडिया फाइल है यह थोड़ी सी download हो जाए यह देखिए यहाँ पे जो है यह डाउनलोड हो जारी कर दिया गया है थोड़ा पढ़ने में बहुत ही डल है लेकिन फिर में पढ़के आपको बताती हूं कि बिहार राज के अभी सी विद्यालेओं से संबंध अंगी भूत महा विद्यालेओं के सैक्षिक सत्र 2019-23 के लिए कि चार साल का है ठीक है ना चार साल का जो इंट यहां पर क्लियर कर दिया गया आप देख लिए यहां पर बिल्कुन लिखा हुआ है रिगुलर मोड में नामंकन हे तुरा इस तरी सहीं तुर प्रवेस परिक्षा दिनांग 15 सेप्टेंबर को नो यानी 15 सेप्टेंबर को आपके इंटरंस एक्जाम होंगे बिएट के इसको बता दूंगी और इसके बाद अनुदेशों का पालन करना होगा और आफ आनलाइन आवेदन करने के पूर सभी अभ्यरती योगता अहरता संबंदी विवरण के लिए प्रोस्पेक्टर से उसका अवलोग करने जो भी में बता रही थी निची को आप पर प्रोस्पेक सब्सक्राइट पर दिनांग 262,900 प्लब्द रहे गया निकल से जो है यह अवलेबल हो गया है तो आनलाइन आवेदन फार्म जो है 262,019 से एक नौ बहुत कम टाइम दिया गया है 26 यानि 26 अगस्ट से जो है आवेदन भरे जा रहे हैं और सिर्फ एक सिप्टमबर तक सिप् सब्सक्राइब करने वाले तो यहां से सर जो गवर्मेंट कर वा रही है तो आप यहां से साथ में कर लीजिए मैं बिल्कुन इसके फेवर में हूं ऑनलाइन प्रेप्रेशन के कोर्स बहुत अच्छा है आपका वन यह यहां पर बचेगा वर्णनली जो बीड है वह टू यह कर दिया गया तो आपके जहां फाइफ यह लगने हैं तो यह आपके लगें तो यह पर लिंक पर रहे गाट वहां से आके आज आईएगा देखिए यहां पर प्रोस्पेक्टर्स भी दिया हुआ है तो निच्ट वीडियो में आपको बता दूंगी इसका प्रोस्पेक्टर् के बाद ही यहां पर होगा कि लोग इसके लिए इलिजबल होंगे यहां पर चलिए इसको क्लिक करते हैं खुल जाए ओपन हो रही है तो इसको हम देख लेते तो लगें हाथ प्रोस्पेक्टर्स देख लेते हैं नेस्ट वीडियो में आपको बता दूंगी किस तरह से फॉर चीजे आप पढ़ लीजेगा फार्म जमा करने की प्रक्रिया जो है वह ओनलाइन होगी ठीक है ना और पेमेंट गेटवे के द्वारा सुल क्यानी जो फीस है वह आप भर सकते हैं अब यहां पर देखते महातपूर तितियां दिशा निर्देश देखे 5 देख लेते सेक्ष सितंबर तक लाश्ट यहां पर रखी गई है रखी गया है कि तीं सितंबर तक आप भर सकते हैं लाश्ट देट आपको करेक्षन करना चाहते हैं तो तीन सितंबर नचाहिए और साथ ही डेट आप प्रपोज इंटरेंस एक्जाम होगा वह अभी 15 सितंबर आज की डेट यहा को सब्सक्राइब करना है तो सब कुछ इसमें पहले इसमें आपके लिए सेक्ष्ण के योगता बता देती हूं जब फॉर्म भरूंगी आपको बताऊंगी किस तरह से करना है ठीक है तो वहां पर फिर मैं आपको फीस बगए रही नेस्ट वीडियो में बताऊंगी देखिए यहां पर चार साल का जो यह कोर्ष कराया जा रहा है तो चार वर्सी एक इकरित बीएस सी बीएड और यहां पर बीएड से प्रबेस परिक्षा जो होता है सी इटी इंटर वीड के नाम सी जाना जाता है बीहार में यहां पर जो लिजविल्टी रखी गई है वो रखी गई है कि उच्चतर मादमिक प्रस दो या इसके समकक्ष कम सकम पचास अंकों के साथ यानि कि आपने ट्वल्थ किया है तो 50% में होने चाहिए जो ओल्ड लोग है यानि कि अंकों में चूट यानि कि जो लोग है उन लोग लिए 45 परशंट जो के जिन लोगों ने नाइस से डिलेट किया है सेम उसी कंडिशन पर हैं इसलिए उसकी जो बावंडेशन है इसलिए रखी गई तकी दोई चीज़े मैंने कहा था कि ट्वल्थ है और जो में भुकतान करना होगा प्रिंट आउट लेना होगा तो यह वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा वीडियो के ज्यादा से ज्यादा जो है आप इसे शेयर करें ताकि सभी तक इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए टाइम बहुत कम है इसका बहुत कम यहां पे देख लिए यह जो चाहिए दिए यह अरक्षित रखी गए लिए और अभरिजर के लिए लोग जो आती है आर्थिक दोर पर जो हमान कोट में लोगा आते हैं उनके जर्व में रखी जाएंगी फुट्टी पर्शेंट ठीक है ना तो आनलाइन आवेदन जमा करने को लागू रासरकार की आरक्षण नित का पालन किया जाए तो जो बिहार के लोग नहीं है बाहर के लोग हैं लोगों के लिए पात्र प्राप्त नहीं होंगे जो आरक्षण दि को देखेंगे सिलेवस क्या है कितने नंबर क्या कोश्टन साइंगी सब कुछ वीडियो में आपको आराम से बताएंगे ठीक है ना तो इस वीडियो को लाइक करिए शेयर करिए और कोई कैरियो तो आप कमेंट्स कर सकते हैं चलिए फिन नेश्ट वीडियो के साथ हम आप से फिर मिलते हैं तब तक के लिए चेक केर बाय